डेट आज 2 मई 2022। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। पहले कोटेशन डिस्कस करते हैं। To lose the patience is the lose the battle, Mahatma Gandhi ji ने कहा था ये। ये आप ऐसे में कहीं पे यूज कर सकते हो। पेशेंस यानी कि धैर्य या धीरज। अगर आदमी धैर्य या धीरज खो देता है, इसका मतलब समझो वो लड़ाई हार चुका है। तो ये आप ऐसे में यूज कर सकते हो। दूसरे तरीके से इसको समझ सकते हो, मंजिलें भी जिद्दी हैं, रास्ते भी जिद्दी हैं, देखते हैं आगे क्या हो, क्योंकि हौसले भी तो जिद्दी हैं। ये मेरी लाइन नहीं है, गुलजार साहब की शायरी है ये। तो फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, Menthol Cigarettes. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। यूएस यानी कि अमेरिका का ये डिपार्टमेंट है, फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। इसने 28 अप्रैल को Menthol सिगरेट को बैन कर दिया, प्रतिबंध करने का प्रपोजल दिया, यानी कि इसे प्रतिबंध किया जाए, बैन लगाया जाए Menthol सिगरेट पे। सिगरेट ही होती है भाई साहब, ये Menthol सिगरेट है। इसमें कुछ बेटर क्वालिटी का एक स्वाद होता है, टेस्ट होता है, जिसकी वजह से इसे लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं। ये जो फ्लेवर्ड सिगार हैं या Menthol सिगरेट है, इसको बैन करने के लिए प्रपोजल रखा था। फ्लेवर्ड का मतलब जो नए नए तरीके के जो स्वाद होते हैं, टेस्ट होते हैं, इस तरह के सिगार होते हैं। सिगार जो पीते हैं ना, सिगरेट की तरह ही होता है भाई साहब, नशे के लिए पिए जाते हैं ये। तो इनको रोकने के लिए ये प्रपोजल रखा यूएस के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने। ये जो है अमेरिकन पॉपुलेशन में बहुत ज़्यादा प्रचलित है ये Menthol सिगरेट और फ्लेवर्ड सिगार, तो इसलिए इसको बैन करने के लिए प्रपोजल रखा, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी हेल्थ इशू हो रहे हैं, बीमारी हो रही है लोगों में। Menthol जो सिगरेट है, अधिकतर अमेरिका में अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी पीती है इन्हें, वाइट अमेरिकन कम पीते हैं। देखो वहाँ का समाज भी दो ग्रुप में बटा बटा हुआ है। जैसे हमारे इंडिया में आप देखते हो बहुत सारी जातियां हैं, कास्ट हैं, धर्म के आधार पर लोगों को बांटा हुआ है। ऐसे अमेरिका का समाज या तो क्लास बेस्ड बटा हुआ है, अमीरी या गरीबी के हिसाब से, रिच और पुअर, या फिर बटा हुआ है गोरे और काले लोगों की वजह से, यानी कि ब्लैक और वाइट। ब्लैक लोग वहाँ पे कैसे आए? देखो जब वहाँ पे अंग्रेज़ लोग गए थे ब्रिटेन से, ये अंग्रेज़ लोग भाई साहब पूरे वर्ल्ड में घूमे थे, आपको पता ही होगा, हिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने, वर्ल्ड हिस्ट्री में। अमेरिका पे भी राज किया था इसने, रूल किया था। तो अमेरिका में जब ये गए तो, तो वहाँ पे भी इन्हें काम करने के लिए फैक्ट्रीज में या कल्टीवेशन के लिए अफ्रीका से लोग लेके जाते थे, स्लेव, गुलाम बना के। तो अफ्रीकन लोगों को वहाँ लेके गए, तो अब वो लोग वहीं पे बस गए, वहाँ की जनरेशन, उनके लोगों के बच्चे पैदा हुए, जनरेशन आगे बढ़ी, तो अब वो अमेरिकन ही हो गए, तो उन्हें बोलते हैं अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी। तो ये जो अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी है, ये ज़्यादा पीते हैं वहाँ पे सिगरेट। ये वैसे याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें, कौन ज़्यादा पीता कौन कम पीता है। मेन मकसद हमारा ये है, जो Menthol सिगरेट है इसकी परेशानी क्या है और क्या नुकसान है, मतलब इससे, इसकी वजह से बहुत सारी एलिमेंट्स बीमारी हो जाती हैं, और ब्लैक पॉपुलेशन में ये बीमारियाँ ज़्यादा बढ़ रही हैं, तो इन्हीं को रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए स्टेप लिया है यूएस के FDA food and drugs administration ने। स्पेशली ये डेंजरस इसलिए है क्योंकि देखो स्मोकिंग जो ये है मेंथोल की, मेंथोल जो सिगरेट होती है, जो नॉर्मल सिगरेट होती है ना, उसे पीने से थोड़ी इरिटेशन होती है और थोड़ी कठोरता महसूस होती है। लेकिन जो ये सिगरेट है Menthol Cigarettes, इसमें एक तो मिंट टेस्ट होता है, मिंटी टेस्ट का मतलब पुदीने का सा टेस्ट आता है पीने से, और सुगंध आती है एरोमा। इसकी वजह से इरिटेशन और हार्शनेस स्मोकिंग की रिड्यूस हो जाती है, यानी कि जो सिगरेट पीने पे जो थोड़ा कष्ट होता है वो भी इससे कम हो जाता है। इसकी वजह से ये लोग, यंग पीपल, यूथ हैं जो यंग एडल्ट लोग ज़्यादा पीते हैं, इसे प्रेफर करते हैं Menthol Cigarettes को, क्योंकि पीने में अच्छी लगती है, टेस्ट अच्छा लगता है, तो इससे नशा भी हो जाता है और उन पीने में अच्छा भी लगता है। लेकिन इससे नुकसान ये होता है, हमारे ब्रेन में जो ये निकोटीन को के साथ इंटैक्ट करता है, और ये निकोटीन ऐसा भाई साहब पदार्थ होता है, ये एडिक्टिव हो जाता है लोग इसकी वजह से। एडिक्टिव का मतलब है कि लत पड़ जाती है, आदत हो जाती है इसकी, और आदत इसको छुटाना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, बहुत भारी होता है। तो इसलिए ये कहा है कि जिन भी कंट्रीज़ में ये बैन किया है, यानी कि अगर 40 साल तक बैन किया है Menthol Cigarettes को जहाँ पे भी, तो वहाँ पे 15% स्मोकिंग के केस रिड्यूस हो गए हैं, यानी कि वहाँ पे 15% लोगों ने स्मोकिंग करना या सिगरेट वगैरह पीना कम कर दिया है। जो मेंथोल के अलावा और भी बहुत सारे फ्लेवर हैं सिगरेट के जो यूएस ने, अमेरिका ने 2009 में बैन किए थे, प्रतिबंध किए थे। नेक्स्ट टॉपिक है indigenous aircraft carrier Vikrant. देखो हमारे इंडिया में अभी तक सिर्फ एक ही एयरक्राफ्ट है, उसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य। ये याद रखना आपको, विक्रमादित्य, विक्रमादित्य। अब ये दूसरा हम इंडक्ट करने जा रहे हैं, ये है भाई साहब एयरक्राफ्ट। ये एयरक्राफ्ट क्या होता है, देखो इस पे पानी में ये तैरता रहेगा, इसी पे एयरप्लेन भी उतार सकते हैं, हेलीकॉप्टर भी उतार सकते हैं, यहाँ से मिसाइल भी लॉन्च कर सकते हैं, कोई हमला करना हो किसी कंट्री पे अटैक करना हो कर सकते हैं सब कुछ। तो ये पूरा रनवे होता है इतना बड़ा जिससे एयरप्लेन को आराम से उड़ाया जा सकता है या फाइटर प्लेन को उड़ाया जा सकता है, उतारा जा सकता है यहाँ से। तो ये हमारी तमन्ना है इंडिया की कि ऐसे हमारे इंडिया के दोनों कोस्ट पे हों। हमारे इंडिया के दो कोस्ट हैं भाई साहब, आपको पता है, ये अपना हिंदुस्तान है, ये ईस्टर्न कोस्ट है और ये वेस्टर्न कोस्ट है इधर। तो हमारी तमन्ना ये है, हमारे पास अभी तक सिर्फ आईएनएस विक्रमादित्य एक ही Aircraft Carrier है, तो अब ये दो हो जाएंगे हमारे पास। ये जो हमने अपने आप डेवलप किया है इसको, इंडिजिनस का मतलब है अपने इंडिया में ही डेवलप किया है। कौन सी कंपनी ने? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड कंपनी ने डेवलप किया है, और ये अगस्त में इस साल इंडियन नेवी को दे देगी कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड इस Aircraft Carrier को, Vikrant जिसका नाम है। तो बस इतना याद रखना है इसमें। नेक्स्ट टॉपिक है indigenously developed online e-commerce network.
Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। आप सबको पता है e-commerce Network या e-commerce कंपनी क्या होती है, बताओ क्या होती है? ई कॉमर्स का मतलब है भाई साहब जो इंटरनेट पे सामान बेचती है ना, जैसे अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, या फिर आपके बहुत सारी कंपनी चल रही है अब तो मिंत्रा, बहुत सारी और भी हैं। तो ये जो कंपनी होती है ना ऑनलाइन सामान बेचती हैं, तो ये हो गई ई-कॉमर्स कंपनी। तो हमारा इंडिया में ऐसी एक इंडिजिनस कंपनी हो, नेटवर्क हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान कर रही है, ऐसा लॉन्च करने जा रही है ई-कॉमर्स नेटवर्किंग कंपनी। ये हंड्रेड इंडियन सिटीज़ में शुरुआत में लॉन्च की जाएगी, जिसमें millions of kirana store consumers को फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी सौ शहरों में। इसी तरह से जैसे अमेजन फ्लिपकार्ट सामान बेचते हैं तो यहाँ पे जाके ख़रीदा जा सकता है। ये स्टार्टिंग में बेंगलुरु, दिल्ली, कोयम्बटूर, भोपाल, शिलोंग से स्टार्ट की जाएगी और फिर पूरे इंडिया में लॉन्च की जाएगी। इससे कस्टमर को भी, रिटेलर को भी फ़ायदा मिलेगा, मल्टीपल चॉइस होंगी, सामान खरीद सकेंगे हमारे इंडिया की ई-कॉमर्स कंपनी से। नेक्स्ट टॉपिक है Pawan Hans Limited. Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, बस इतना याद रखना है कि अभी तक ये गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी थी। कोई भी कंपनी गवर्नमेंट ओन्ड किसे बोलते हैं, यानी कि गवर्नमेंट मालिक है उसका, और गवर्नमेंट कम मालिक रहेगा तब किसी कंपनी में इक्यावन परसेंट की शेयर होल्डिंग गवर्नमेंट के पास रहेगी। तो अभी तक इस कंपनी में गवर्नमेंट के पास इक्यावन परसेंट की शेयर होल्डिंग थी, लेकिन अब इसे बेचने जा रहा है बिड के द्वारा, बोली लगाइए भाई साहब, बेचने जा रहा है इसको Pawan Hans Limited को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। कौन खरीद रहा है इसे और किसने अप्रूवल दिया इसे बेचने की? Cabinet committee on economic affair ने दिया है। ये कैबिनेट कमेटी, इसमें कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं इस मीटिंग में, मतलब इस कमेटी में, और इसके जो चेयरमैन होते हैं वो खुद प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो इस कमेटी ने ये रिकमेंडेशन यानी कि अप्रूवल दे दी है, सहमति दे दी है, अपनी अनुमति दे दी है, Pawan Hans Limited कंपनी का डिसइन्वेस्टमेंट किया जाएगा। यानी कि जब गवर्नमेंट कंपनी की शेयर होल्डिंग बेची जाती है ना, उसी को बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट, यानी कि शेयर बेच दिए गए अब इसके, अब मालिक इसका हो जाएगा O N G C, oil and natural gas corporation limited, ये इसे खरीद रही है। अभी गवर्नमेंट के पास इक्यावन परसेंट की शेयर होल्डिंग थी और ओ एन जी सी के पास उनचास परसेंट की शेयर होल्डिंग थी, लेकिन अब ओ एन जी सी इसे खरीद लेगी। Pawan Hans Limited के पास बयालीस हेलीकॉप्टर्स हैं, हेलीकॉप्टर की कंपनी है ये, हेलीकॉप्टर हैं इसके पास बयालीस हेलीकॉप्टर। नेक्स्ट टॉपिक है Semiconindia Conference 2022। Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। ये कॉन्फ्रेंस हुई, मीटिंग हुई, यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने ये न्यू इंडिया मिशन के लिए कुछ पैसे अलोकेट किए। उनतीस से उनतीस अप्रैल से लेके एक मई तक ये मीटिंग हुई सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम को हमारे इंडिया में डेवलप करने के लिए। सेमीकंडक्टर आप जानते हो भाई साहब, कई बार दिखाया हमने अपने इस लेक्चर में ही करंट अफेयर के में। ये हर एक इलेक्ट्रॉनिक जो सामान होता है उसमें यूज होते हैं, जैसे आपका मोबाइल भी हो गया, या आपके टीवी हो गया, आपका कंप्यूटर हो गया, ऐसे इलेक्ट्रॉनिक सामान होते हैं उनमें यूज होते हैं सेमीकंडक्टर।
तो इस सेमीकंडक्टर की मैन्युफैक्चरिंग हमारे इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा हो, इसके लिए पूरे वर्ल्ड से यहाँ पे स्टेक होल्डर बुलाए गए, बहुत सारे इनोवेटर्स और बहुत सारे एकेडमिया, रिसर्च इंस्टीट्यूट, उन्होंने इनोवेशन डिस्कस किया, आइडियाज़ नए नए डिस्कस किए कि हमारे इंडिया में कैसे डेवलप की जा सकती है। और इंडिया के लिए, इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन के लिए टेन बिलियन डॉलर अलोकेट किए कि इतने खर्च किए जाएंगे सेमीकंडक्टर हब बनाने के लिए इंडिया को, यानी कि हमारे इंडिया में ये सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चर किए जाएंगे, बनाए जाएंगे, ताकि हमारे इंडिया में जितनी ज़रूरत है वो अपने इंडिया से ही मैन्युफैक्चर हुई कंपनी से हम खरीद सकें और यूज कर सकें। नेक्स्ट टॉपिक है national behaviour change communication framework for garbage free cities. Prelims और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें सिर्फ इतना जानना है कि ये कैंपेन किसने चलाई है और क्यों चलाई है। ये जो कैंपेन है या अभियान है ये बिहेवियर चेंज के लिए है, यानी कि लोगों का व्यवहार चेंज करना है। किसने चलाया है? Ministry of housing and urban affair, जो शहरी मंत्रालय है उसने ये लॉन्च किया है। जो स्वच्छ भारत मिशन है जो 2014 में 2 अक्टूबर को लॉन्च किया था, उसके बाद इसका सेकंड फेज लॉन्च किया था, उसी के अंदर ये लॉन्च किया है national behaviour change communication framework for garbage free city, यानी यानी कि इसमें लोगों की भागीदारी बढ़ाना है, इसको जन आंदोलन बनाना है, गार्बेज फ्री सिटी बनाना है। सिटी में कूड़ा करकट कचरा ना रहे, गार्बेज फ्री बनाना है सिटी को, ये इसका मेन टारगेट है। यानी कि लोगों का बिहेवियर चेंज करना है, लोगों का बिहेवियर चेंज करना है इस कैंपेन के जरिए, इस अभियान के जरिए। और इसमें फोकस एरिया होंगे सोर्स सेग्रीगेशन, यानी कि जैसे जहाँ पे कूड़ा करकट है, जहाँ से निकलता है उस पे ही उसको सेग्रीगेट किया जाए। सेग्रीगेट मतलब उसे अलग अलग, अगर मान लो कोई ऐसा है जिसे आसानी से डिस्पोज किया जा सकता है या उससे खाद बनाई जा सकती है तो वो कचरा अलग किया जाए। जैसे मान लो फल सब्जियों के छिलके हो गए तो इनको अलग किया जाए, कोई प्लास्टिक वगैरह का कचरा है उसे अलग किया जाए। तो इस तरह से सोर्स पे ही सेग्रीगेशन पे ध्यान दिया जाएगा, कलेक्ट किया जाएगा, कलेक्शन ट्रांसपोर्टेशन किया जाएगा उस पर, जहाँ पे भी मान लो प्रोसेसिंग यूनिट लग रही है उसको डिस्पोज करने के लिए वहाँ पे ट्रांसपोर्ट किया जाए घरों से। प्रोसेसिंग ऑफ वेस्टेज की प्रोसेसिंग की जाएगी, प्लास्टिक वेस्ट का मैनेजमेंट और remediation of legacy dump site, तो ये सब फोकस एरिया होंगे इसमें। नेक्स्ट टॉपिक है Atal new India challenge 2.0 या ANIC 2.0। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। ये किसने लॉन्च किया और काम क्या है, दो चीज़ जाननी है। एक तो नीति आयोग ने लॉन्च किया है, ये याद रखना है। नीति आयोग क्या ही, जो नीति आयोग है भाई साहब, नीति आयोग का ही मिशन है अटल इनोवेशन मिशन, ये लॉन्च किया था नीति आयोग ने। इसके अंदर ये कई सारे मिशन लॉन्च किए, जिसमें से एक है Atal new India challenge 2.0। 28 अप्रैल 2022 को लॉन्च किया है, ये सेकंड फेज इसका लॉन्च किया है, सेकंड एडिशन का फर्स्ट फेज लॉन्च किया है।
इसका काम क्या है? हमारे इंडिया में इनोवेशन बढ़ाना है, ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च डेवलपमेंट हो, आविष्कार हो, डिस्कवरी हो, इनोवेशन हो हमारे इंडिया में, यानी कि टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट हो हमारे इंडिया में। अटल इनोवेशन मिशन का भी यही है मकसद, और इसी के अंदर ये नया चैलेंज लॉन्च किया है, new India challenge, new India challenge, Atal new India challenge बोल सकते हो। नेक्स्ट टॉपिक है Mission Sagar 9, Prelims और जीएस पेपर 2 के लिए इंपॉर्टेंट है। देखो मिशन सागर ये हमारी इंडियन नेवी का मिशन है। इंडियन नेवी इसके द्वारा हमारे आसपास के जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, हमारे आसपास के जो पड़ोसी देश हैं, उनकी सहायता करता है। यानी कि under mission Sagar Indian navy provide help और assistance to our neighbouring countries. यानी कि जितने हमारे पड़ोसी देश हैं, जैसे श्रीलंका हो गया, इंडियन ओशन के आसपास जितने भी कंट्री हैं ये इंडियन ओशन के आसपास, इनको सहायता पहुंचाता है। इंडियन ओशन में जैसे मालदीव, श्रीलंका, सिसली ये वगैरह हो गए, इनको सहायता पहुंचाता है। अभी इसका 9 फेस लॉन्च किया, मिशन सागर 9। इसमें किसको सहायता पहुंचाई है? इसमें श्रीलंका को सहायता पहुंचाई है। इंडियन नेवी का आईएनएस घैरियल गया। घैरियल देखो शिप का नाम है, पानी के जहाज का नाम, ये गया। और आप सबको पता है श्रीलंका में क्राइसिस चल रहा है, संकट चल रहा है, इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है भाई साहब, दूध भी वहाँ पे पता नहीं 500-600 रुपये लीटर आ रहा है जो वहाँ की करेंसी, और भी ज़्यादा ही हो गया होगा लेटेस्ट अपडेट के अनुसार। तो इंडियन नेवी ने 107 तरीके की 760 किलोग्राम दवाइयाँ पहुँचाई हैं वहाँ पे। लोगों को दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं वहाँ पे, लोग मरे जा रहे हैं दवाइयों के लिए, तो यहाँ पे दवाइयाँ पहुँचाई हैं इसके अंदर, मिशन सागर 9 के अंदर। और देखो इंडिया का विजन है सागर विजन। सागर विजन है security and growth for all in the region. जो इंडियन ओशन के आसपास जो ये रीजन है, इसमें सिक्योरिटी सुरक्षा प्रोवाइड करनी है और सब कंट्रीज़ की ग्रोथ हो, सब कंट्रीज़ का डेवलप हो, ये इंडिया का टारगेट है। तो ये विजन सागर है जो, इसी के अंदर ये मिशन सागर लॉन्च किया था और मिशन सागर 9 लॉन्च किया है श्रीलंका की सहायता करने के लिए। तो बस इतना ही याद रखना आपको इसमें। इंडियन नेवी ने मई 2020 से देखो 8 ऐसे मिशन चलाए हैं जिसमें से 10 शिप डिप्लॉय किए हैं, 18 फ्रेंडली जो हमारे फॉरेन कंट्रीज़ हैं, हमारे पड़ोसी देश हैं जो विदेश में, ये सहायता पहुंचाई है मई 2020 से इंडियन नेवी ने। नेक्स्ट टॉपिक है what is NASA's new communication system LCRD। देखो ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर 3 के लिए इंपॉर्टेंट है। नासा का मिशन है ये। नासा क्या है? जैसे हमारे इंडिया की इसरो है, Indian space research organisation, space के रिगार्डिंग आसमान में रिसर्च करती है, सैटेलाइट वगैरह भेजती है, कोई मिशन भेजती है इसरो हमारे इंडिया की, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। इसी तरह से नासा अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, स्पेस एजेंसी। तो नासा ने ये LCRD लेज़र कम्युनिकेशन रिले डिमॉन्स्ट्रेशन, ये एक मिशन भेजा था, लॉन्च किया था दिसंबर 2021 में। कुछ इस तरह का है भाई साहब ये मिशन, ये भेजा है नासा ने दिसंबर 2021 में। तो इसने फर्स्ट टाइम कम्युनिकेशन अपना किया है इस मिशन ने, और ऑप्टिकल कम्युनिकेशन स्पेस में ये हेल्प करेगा ये LCRD मिशन। जो LCRD है टेक्नोलॉजी ऐसी है, फ्यूचर में ऑप्टिकल कम्युनिकेशन मिशन के लिए अच्छा साबित हो सकता है। इसके अंतर्गत ये S T P sat six satellite भेजा है इस नासा ने, यूएस का डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस का सैटेलाइट है, स्पेस टेस्ट प्रोग्राम सैटेलाइट 6 ये भेजा है। और अर्थ से लगभग पैंतीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पे ये अर्थ के चारों ओर ऑर्बिट कर रहा है, घूम रहा है। जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट बोलते हैं इसको, जो अर्थ से चौ ये पैंतीस हज़ार किलोमीटर के ऊपर, लगभग पैंतीस हज़ार किलोमीटर ऊपर ये जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट है, यानी कि अर्थ जैसे जैसे घूम रही है अर्थ के साथ साथ ये घूम रहा है। जियो सिंक्रोनस, जियो का मतलब अर्थ, सिंक्रोनस मतलब एक तरह से इसके सिंक्रोनाइज हो गया, जिस तरह अर्थ घूम रही है जिस स्पीड से उसी स्पीड से घूम रहा है अर्थ के चारों ओर। तो इसका एडवांटेज क्या है ऑप्टिकल कम्युनिकेशन सिस्टम का? देखो इसका एडवांटेज ये भी है, ये स्मॉलर इन साइज होता है, बहुत छोटा होता है, इसलिए इसका वेट भी कम होता है, और इसे वेट जब कम होता है तो पावर भी कम चाहिए होती है इसके लिए, यानी कि स्मॉलर साइज है तो जिस रॉकेट में रख के भेजेंगे उसमें और ज़्यादा साइंस इंस्ट्रूमेंट रख के भेजे जा सकेंगे, क्योंकि इसका साइज कम है तो और बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट भी लेके जा सकेंगे। लाइट वेट है, इसका मतलब खर्चा भी कम आएगा, लेस एक्सपेंसिव है, और पावर कम लगेगी तो इसका मतलब बैटरी का साइज भी कम होगा, तो और जगह हो जाएगी। ऑप्टिकल कम्युनिकेशन के साथ इसमें देखो सप्लीमेंट करता है रेडियो वेव्स के साथ, और ये कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाएगा। लेज़र और रेडियो वेव्स के जरिए, लेज़र वेव और रेडियो वेव्स होती हैं, इनके जरिए जो कम्युनिकेशन होती है इसमें फ़र्क क्या है? देखो लेज़र कम्युनिकेशन और रेडियो वेव्स में डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ यूज होती है लाइट की। वेवलेंथ क्या होती है? देखो जो कोई भी लाइट आ रही होती है, चाहे सूरज से लाइट आ रही है, चाहे आपके घर में जो लाइट लगी हुई है, बल्ब लगा हुआ है या ट्यूब लगी हुई है, ट्यूब लाइट वगैरह, उससे जो लाइट आ रही है वो सीधी नहीं आ रही होती, वो हमेशा इस फॉर्म में आ रही होती है, इस तरह से आ रही होती है। जैसे आप बल्ब की तरफ देखोगे अपने लाइट की तरफ तो आपको सीधी दिखाई देंगी रेज, वो किरणें, लेकिन इस तरह से नहीं आ रही होती सीधी, वो इस तरह से आ रही होती हैं। तो इसे हम अगर एक्स एक्सिस पे नापें, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, आपने पढ़ा ही होगा ये मैथ में साइंस में भी। तो ये वेव मान लो इस तरह से आ रही है, तो वेव लेंथ क्या हो गई? वेव का मतलब हो गया लहर या किरण, और लेंथ का मतलब क्या हो गया? उसकी लंबाई। तो वेव की लेंथ यानी कि लहर की लंबाई, किरण की रेज की लंबाई। तो जैसे ये यहाँ से आके यहाँ तक एक रेज आ रही है, तो नापेंगे कैसे? या तो ऊपर वाले को बोलते हैं हम क्रेस्ट, और नीचे वाले को ये चोटी होती है, ये नीचे वाली, इसको बोलते हैं trough, T R O U G F. तो दो ट्रफ के बीच की लंबाई नाप लो या दो क्रस्ट के बीच की लंबाई नाप लो, तो ये हो जाएगी वेव की लेंथ। और एक होती है फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी होती है मान लो एक सेकंड में यहाँ तक एक सेकंड हो रही है और एक सेकंड में इसने ये कई सारी वेव आ गई यहाँ तक, एक सेकंड हो रही है यहाँ तक, तो कई सारी वेव आ गई। लेकिन अगर मान लो यहीं पे ये वेव की लेंथ कम हो, वेव लेंथ कम हो, तो एक सेकंड यहाँ तक हो रहा है, तो देखो फ्रिक्वेंसी किसकी ज़्यादा होगी, यानी कि देखो number of turn per unit time, एक सेकंड में कितनी वेवलेंथ जा रही है, इससे हम फ्रिक्वेंसी निकालते हैं और फ्रिक्वेंसी को हर्ट्ज में नापते हैं, हर्ट्ज में। तो फ्रिक्वेंसी किसकी ज़्यादा होगी, इसकी ज़्यादा होगी या इसकी? देखो जिसमें नंबर ऑफ टर्न ज़्यादा हो, एक सेकंड का टाइम यहाँ पे लग रहा है और एक सेकंड का यहाँ पे लग रहा है, लेकिन इसमें नंबर ऑफ टर्न यानी कि वेवलेंथ एक दो तीन ही है और इसमें देखो बहुत सारी हैं यहाँ पे, तो फ्रिक्वेंसी किसकी ज़्यादा होगी, इसकी होगी। यानी कि जब वेव की लेंथ यहाँ पे कम है, क्योंकि यहाँ पे तो देखो दो वेवलेंथ की यानी कि दो क्रस्ट की लंबाई हम निकालेंगे, बीच की लंबाई, तो यहाँ कम होगी और यहाँ पे ज़्यादा है, यानी कि जब वेवलेंथ कम होगी तो फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी, वेवलेंथ ज़्यादा होगी तो फ्रिक्वेंसी कम होगी, यानी कि फ्रिक्वेंसी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है वेवलेंथ की, वेवलेंथ के। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, वेवलेंथ ज़्यादा होगी तो फ्रिक्वेंसी कम होगी, वेवलेंथ कम होगी तो फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी, तो ये चीज़ याद रखनी है आपको। तो इसमें जो है लेजर में हम डिफरेंट तरीके की वेवलेंथ, लाइट की वेवलेंथ यूज करते हैं। लेजर में हम इंफ्रारेड यूज करते हैं और इसमें ये शॉर्टर वेवलेंथ होती है रेडियो वेव से, और जब शॉर्टर वेवलेंथ होती है यानी कि वेवलेंथ छोटी है तो इसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी, यानी कि इंफ्रारेड की फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है रेडियो वेव से, तो इसकी वजह से ट्रांसमिशन में ज़्यादा डेटा कम समय में भेजा जा सकता है इसकी वजह से। ऑप्टिकल जो कम्युनिकेशन है इसकी वजह से टेन से हंड्रेड टाइम्स बैंडविड्थ इंक्रीज हो सकती है रेडियो फ्रिक्वेंसी सिस्टम से ज़्यादा। जितना रेडियो फ्रिक्वेंसी सिस्टम में हम यूज करते हैं बैंडविड्थ, उससे टेन से लेके हंड्रेड टाइम ज़्यादा ऑप्टिकल कम्युनिकेशन में यूज हो सकती है बैंडविड्थ। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट टॉपिक है Wireless Jammers. इससे आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक शायरी। वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, मगर ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। तो इसी के साथ टेंथ नंबर का टॉपिक करते हैं Wireless Jammers. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए। जैमर्स क्या होते हैं, देखो ये देख रहे हो ना जो आप, ये जैमर्स हैं। आपने देखा होगा जब आप एग्ज़ाम देने जाते हो, खासकर ये एसएससी के एग्ज़ाम होते हैं या upsc के एग्ज़ाम भी होते हैं, उनमें क्या होता है कि जहाँ पे स्कूल या कॉलेजेस में एग्ज़ाम हो रहा है तो यहाँ पे ये जैमर लगा देते हैं ताकि वहाँ पे कोई मोबाइल वगैरह काम ना करे। ये जैमर का मतलब है वहाँ पे नेटवर्क ख़त्म हो जाएगा, मोबाइल में आपके नेटवर्क नहीं आएगा, आप बात नहीं कर सकोगे। तो ये है इसकी क्वालिटी। जो कंज्यूमर, ये सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, इसने अभी एडवाइजरी जारी की है ई-कॉमर्स कंपनी के लिए। ई-कॉमर्स कंपनी क्या है हमने ऊपर डिस्कस किया। ई-कॉमर्स कंपनी जो ऑनलाइन बेचती है ना ये जैमर को, तो ये इलीगल सेल जो करती हैं अवैध तरीके से, इन पर रोक लगाने के लिए ये एडवाइजरी इशू की है। तो ये कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री ने कहा है जो ये सेल या यूज होता है वायरलेस डिवाइसेस का बिना लाइसेंस और बिना परमिशन के हो रहा है, क्योंकि इंडियन टेलीग्राफ एक्ट के अकॉर्डिंग या इंडियन वायरलेस टेलीग्राफ एक्ट के अकॉर्डिंग बिना परमिशन के, बिना परमिशन के ये जैमर को यूज करना इलीगल है, अवैध है। तो अगर जैमर को यूज करना तो भाई साहब इनकी परमिशन लेनी पड़ती है, लेकिन इन्हें बेचा जा रहा है बिना परमिशन के ही ये ई-कॉमर्स साइट पे। तो ये मिनिस्ट्री ने यही एडवाइजरी जारी की है इस कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने। तो मिनिस्ट्री ने यही कहा है, गाइडलाइंस सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इशू की गई कि जैमर्स को केवल जब ही इशू किया जा सकता है या एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेज में अलाउ किया जा सकता है अगर सेक्रेटरी या कैबिनेट सेक्रेटरी ने अपनी अथॉरिटी दी है, यानी कि इन्होंने परमिशन दे दी है, तभी इनको यूज किया जा सकता है। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने इससे पहले जनवरी में भी एक एडवाइजरी इशू की थी इनके रिगार्डिंग, ताकि जो जैमर्स हैं, वायरलेस जैमर्स ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो बेचे जाते हैं, इनकी इलीगल सेल को रोका जा सके। नेक्स्ट टॉपिक है Gluten-free Diet. अपेडा आप सब लोग जानते हो क्या है, ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। Agricultural and processed food products export development authority, APEDA ministry of commerce and industry के अंदर काम करती है, आपको याद होना चाहिए ये अपेडा किस लिए बनाई गई थी। ये ये बनाई गई थी भाई साहब, ये एक एक्ट पास करके बनाई गई थी लगभग 1986 के लगभग एक्ट पास किया था। और इसको पास करने के बाद ये स्टैट्यूटरी बॉडी होगी, यानी कि सांविधिक संस्था, इसलिए बनाई थी कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का हमारे इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो सके, निर्यात हो सके, हम दूसरे देशों में बेच सकें। तो इसी ने अभी देखो ऐसा प्रोडक्ट इशू किया है, लॉन्च किया है जो ग्लूटन फ्री हो, gluten free millet product. Millet आप जानते हो मोटे अनाज को बोलते हैं, जैसे इसमें ज्वार, बाजरा, रागी ये सब आते हैं मिलेट में। तो ये मिलेट प्रोडक्ट किए हैं जिनकी कीमत पा-, पाँच से पंद्रह रुपये के जी के लगभग ऐसी होगी। तो ये अफोर्डेबल प्राइस में इशू किया है ये ग्लूटन फ्री मिलेट प्रोडक्ट। देखो इस मिलेट को हम लास्ट टॉपिक में पढ़ेंगे अच्छे से, मिलेट ये इसी का टॉपिक है, इसी का पार्ट है ये समझ लो। तो इसको मिलेट को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे।
तो ये ग्लूटन फ्री को हम इसमें पढ़ते हैं। पहले Gluten-free Diet क्या होती है और ग्लूटन का मतलब क्या है। अभी जो ये डाइट लॉन्च किए प्रोडक्ट, ये ग्लूटन फ्री है, यानी कि इनमें ग्लूटन नहीं है इन प्रोडक्ट में। जो ये उत्पाद हैं, ये जो भी मिलेट है, रागी, बाजरा, ज्वार है, जो भी, इनमें ग्लूटन नहीं है। तो ग्लूटन का मतलब क्या है, क्या है ये? देखो, ये जो ग्लूटन होता है, ऐसे कुछ प्रोडक्ट हैं जिनमें प्रोटीन होता है, उनमें मिक्स होता है ग्लूटन। जैसे वीट में होता है, वीट की कई वेराइटी हैं, जैसे स्पेल्ट, कामुट, ट्रिटिकेल, या बार्ले में, बार्ले मतलब जौ में, राई में, ओट्स में होता है ये। लेकिन ये ग्लूटन क्या है, ये हेल्थ के लिए नुकसानदायक होता है। ये गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल या सिस्टमिक सिस्टम होते हैं, इस, इसके सिम्टम होते हैं, लक्षण होते हैं कि ग्लूटन रिलेटेड डिसऑर्डर हो जाता है, बहुत सारी बीमारी हो जाती है, जैसे स्लाइक डिसीज। स्लाइक डिसीज का मतलब है कि इसमें क्या होता है, जब ये बीमारी हो जाती है ना, तो हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है ना बॉडी का, प्रतिरोधक क्षमता जो हमारी बॉडी की होती है, तो हमारी बॉडी को वो बचाने के लिए होती है। जैसे अगर बाहर से कोई वायरस बैक्टीरिया आ जाए तो हमारी बॉडी को बचाता है हमारा इम्यून सिस्टम। लेकिन जब स्लाइक डिसीज हो जाती है तो उसका इम्यून सिस्टम हमारी बॉडी को ही अटैक करने लगता है। तो ये स्लाइक डिसीज, ऐसे बहुत सारे और डिसऑर्डर देखने को मिलते हैं जिस डाइट में, प्रोडक्ट में ग्लूटन होता है। या नॉन स्लाइक ग्लूटन सेंसिटिविटी हो जाती है, ग्लूटन एंटेक्स एटेक्सिया, डर्मेटाइटिस हर्पेटिफॉर्मिस, ये कुछ त्वचा रिलेटेड रोग होते हैं। वीट से एलर्जी हो जाती है, वीट एलर्जी, ऐसे कुछ डिसीज हो जाते हैं जिनमें ग्लूटन होता है। तो ये ग्लूटन प्रो, जो प्रोटीन होता है, लो न्यूट्रिशनल या बायोलॉजिकल वैल्यू होती है इसकी, जिसकी वजह से हमारी ह्यूमन डाइट के लिए ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इसकी, कोई एसेंशियल पार्ट नहीं है हमारे ह्यूमन डाइट में। तो इसलिए ऐसी अभी प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं मिलेट के जो ग्लूटन फ्री हैं, जिनमें ग्लूटन नहीं है। तो इस मिलेट को हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है mandatory hallmarking of gold. Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। मैंडेटरी का मतलब होता है कंपलसरी, यानी कि अनिवार्य, यानी कि करना ही करना है ये काम, mandatory. Hallmarking of gold, gold आप जानते हो, सोना सब लोग जानते होंगे भाई साहब। हॉल मार्किंग का मतलब निशान लगा दिया, चिन्ह के जैसे स्टंप लगा देते हैं ना कागज पे, ऐसे हॉल मार्किंग कर दी उनकी। ये सेकंड फेज लॉन्च किया है mandatory hallmarking, wide hallmarking of gold jewellery और गोल्ड आर्टिफैक्ट का। यह अमेंडमेंट ऑर्डर 2022 में ये रिलीज किया है और ये जा, जारी हो जाएगा, यानी कि लागू हो जाएगा, कम इन टू फोर्स हो जाएगा एक जून 2022 से। ये देखो भाई साहब, ये गोल्ड का, ये आप बोल सकते हो कलाई में पहने जाने वाला ये है। सब लोग भारत में अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम है इसका, कहीं कहीं पे कुछ और भी बोलते हैं, कड़ा भी बोलते हैं इसे। तो ये हॉल मार्किंग देखो क्या होता है, पहले जो हमें जानना है इसमें मेन मकसद। देखो, एक तो इसमें ये बी आई एस का लोगो होता है। बी I S क्या है? Bureau of Indian Standard. Bureau of Indian Standard 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास किया था पार्लियामेंट से और इसको स्टैट्यूटरी बॉडी बना दिया, bureau of Indian standard act 2016, और 2017 से ये लागू हो गया। 2017 से ही स्टैट्यूटरी बॉडी है। जितने भी जैसे जो सामान होते हैं ना उस पर इसका निशान आता है। जैसे आप पानी की बोतल खरीदोगे पीने की तो ऐसा कुछ निशान आएगा उस पर, और I S करके 14,000 या 13,000 ऐसे कुछ करके उस पर लिखा होता है नंबर। उसकी क्वालिटी का नंबर होता है कि उसकी क्या क्वालिटी है। ये बी I S का लोगो होता है, यानी कि वो माल सही है, अच्छा है। और ये है प्योरिटी ऑफ गोल्ड ट्वेंटी के नाइनटीन सिक्सटीन, ये ट्वेंटी कैरेट का गोल्ड है। गोल्ड आता है भाई साहब ट्वेंटी फोर कैरेट का होता है प्योर गोल्ड, लेकिन प्योर गोल्ड से आप कोई भी ऐसे ज्वेलरी नहीं बना सकते, पहनने के लिए हार, कड़ा या कोई भी अंगूठी वगैरह कुछ नहीं बना सकते, क्योंकि वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो उसमें कुछ इम्प्योरिटी मिलाई जाती है, कुछ भी तांबा वगैरह कुछ मिलाया जाता है उसमें, तब जाकर कठोर बनता है। तो 22 कैरेट का हो गया ये, अगर 1916 जिस पे लिखा हुआ है 916, अगर जिस पे 585 लिखा हुआ है इसका मतलब 14 कैरेट का गोल्ड है। 750 लिखा हुआ है यानी कि 18 कैरेट का गोल्ड है। ये क्वालिटी है गोल्ड की। और ये जो निशान है, चिन्ह है, ये देता है A H C. A H C क्या है? असेइंग एंड हॉलमार्किंग सेंटर। ये खोले हुए हैं भाई साहब, ये बी I S ने, ये बी I S ने खोले हुए हैं सेंटर। ये सेंटर क्या काम करते हैं? जो ऐसे गोल्ड हैं जिन पे निशान नहीं है, ऐसा हॉल मार्किंग नहीं लगी हुई है, उन पे निशान लगा के देते हैं। कैसे उनकी जांच करेंगे ये सोना असली है, असली है तो निशान लगाएंगे, नकली है तो नहीं लगाएंगे। उनसे फ़ायदा क्या होगा? बेचने में फ़ायदा होता है भाई साहब, आसानी हो जाती है। मान लो किसी के पास सोना पड़ा हुआ है बीस तीस चालीस पचास साल पहले का, घरों में सबके होता है, तो वो असली है नकली है इसकी हॉल मार्किंग लगाने के लिए सेंटर पे जा सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट में खोले हुए हैं, वहाँ पे हॉल मार्किंग लगवा सकते हैं। उसका चार्ज लेता है, कुछ चार्ज लेता है, सौ दो सौ रुपये लेता है, कितना लेता है हम जानेंगे अभी आगे। और ये निशान है ज्वेलर्स का आइडेंटिफिकेशन मार्क। ज्वेलर्स जिसकी दुकान है अपनी दुकान का निशान यहाँ पे लगा सकता है, अपना कोई लोगो ले रखा होगा उसने तो ये दुकान का निशान है, मतलब दुकान का जो भी लोगो होगा उसकी, कोई भी, जैसे आप कल्याण ज्वेलर्स से खरीद रहे हो या और बहुत सारे ज्वेलर्स हैं आपको पता है नामी। तो इसका सेकंड फेज लॉन्च किया है 20, 23, 24 कैरेट के लिए ये इंडियन स्टैंडर्ड ये मेंशन किया I S fourteen hundred seventeen, B O B I S का है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का। इसमें 32 न्यू डिस्ट्रिक्ट शामिल होंगी इस मैंडेटरी हॉलमार्किंग रिजिम में, यानी कि जो ए एच सी हैं 32 नई डिस्ट्रिक्ट में खोले जाएंगे। 4 अप्रैल 2022 को सेंटर नोटिफाइड किए थे फर्स्ट फेज में। ये जो मैंडेटरी हॉलमार्किंग है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने ये इंप्लीमेंट किया है 256 डिस्ट्रिक्ट में। हमारी कंट्री में 256 डिस्ट्रिक्ट में 23 जून 2021 से ये लागू क्या कर दिया है। इतने में चल रहा है, इतने डिस्ट्रिक्ट में 3 लाख से ज़्यादा गोल्ड आर्टिकल्स को ये अब से अब तक हॉलमार्किंग कर चुके हैं। 3 लाख से ज़्यादा गोल्ड जितने भी आर्टिकल हैं, गोल्ड के आर्टिकल।
उन पे ये निशान लगा चुके हैं, हॉल मार्किंग कर चुके हैं। ये हर एक कॉमन कंज्यूमर है, कोई भी आप हम जैसे लोग भी जा सकते हैं। ये डिस्ट्रिक्ट में बने होते हैं। अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है A H C centre, assaying and hallmarking centre, तो वहाँ पे जाओगे आप अपनी ज्वेलरी पे ये हॉल मार्किंग लगवा लोगे। ये हॉल मार्किंग लगवाने से आपको ये फ़ायदा हो जाएगी, पता लग जाएगा कि आपके जो गोल्ड है प्योर है, सही है, और कॉमन कंज्यूमर अगर उसे बेचना चाहे तो आसानी से बेच सकता है। इसके लिए उसे जाना पड़ेगा वहीं सेंटर पे ही और उसकी प्योरिटी वो देख के चेक करके तो वो सेंटर इसका लगा देगा और उसे बेचने में आसानी होगी। और इसका चार्ज लेता है वो चार आर्टिकल, अगर आप मान लो एक कड़ा लेके जा रहे हो, एक हार लेके जा रहे हो, एक मान लो कोई आप ब्रेसलेट लेके जा रहे हो, एक रिंग लेके जा रहे हो, चार आर्टिकल लेके जा रहे हो, तो चार आर्टिकल पे वो दो सौ रुपये लेगा चार आर्टिकल तक उस पर हॉल मार्किंग लगाने के लिए। लेकिन अगर पाँच आर्टिकल या उससे ज़्यादा आर्टिकल लेके जा रहे हो तो पर आर्टिकल फोर्टी फाइव रुपीज़ लेगा फिर वो, ये ऐसे हॉल मार्किंग लगाने के लिए। लेकिन इससे फ़ायदा ये होगा, बेचने में आसानी हो जाएगी भाई साहब। नेक्स्ट टॉपिक है Millets. ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है, जो हमने ग्यारहवें टॉपिक में डिस्कस किया था उसी को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। मिलेट को मोटा अनाज होता है, इसमें रागी, बाजरा, ज्वार ये सब कुछ आते हैं। अपेडा ने देखो वैरायटी लॉन्च की है। एक आहार फूड फेयर हुआ था, मेला हुआ था आहार फूड फेयर नाम से, वहाँ पे पाँच रुपये से लेकर पंद्रह रुपये तक की अफोर्डेबल प्राइस में ये मिलेट की प्रोडक्ट लॉन्च की है इस फेयर में। ये थर्टी सिक्स एडिशन हुआ है आहार का, आहार फेयर का। अपेडा इसको ऑर्गेनाइज करता है और इस साल अपेडा और इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन इसने मिलके इसको ऑर्गेनाइज किया। प्रगति मैदान है जो दिल्ली में, वहाँ पे इसको ऑर्गेनाइज किया है इस फेयर को। ये मेला लगा है आहार का, आहार फूड फेयर। ये जो आहार है ये अपेडा के एक्सपोर्ट प्रमोशन इनिशिएटिव का ही पार्ट है, क्योंकि अपेडा क्या काम करता है, जो एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट हैं उनको प्रमोट करने का काम करता है हमारे इंडिया से। Ministry of commerce and industry के अंदर आता है ये अपेडा, और इसके बहुत सारे और भी ये फंक्शन ऑर्गेनाइज करता है एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए, जैसे आहार फूड फेयर लगवाया इसने प्रगति मैदान में। ऐसे ही ऑर्गेनिक वर्ल्ड कांग्रेस एक, एक इसकी मीटिंग कॉन्फ्रेंस होती है, एक बायोफैक इंडिया एक फेस्टिवल होता है इसका, एग्री एक्सपोर्ट को भी प्रमोट करने के लिए, यानी कि एग्रीकल्चर के जितने भी प्रोडक्ट हैं उनको हमारे इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट किया जा सके, निर्यात किया जा सके। मिलेट है जो ये, इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है। दो हज़ार अठारह में गवर्नमेंट ने ऐसी न्यूट्री सीरियल आइडेंटिफाई की थी, नोटिफाई की थी कि इन मिलेट को ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इंडिया में प्रमोट किया जाए। जो मिलेट है इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, मिनरल्स होते हैं, आयरन, कैल्शियम होता है और इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स लो होता है, हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात भाई साहब, ये आप भूलने नहीं, यानी कि इसे आप भूल, भूलने नहीं दोगे अपने आप को, इसे याद रखोगे। दो हज़ार इक्कीस में, मार्च दो हज़ार इक्कीस में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने दो हज़ार तेईस के साल को international year of millet declare किया है। तो ये पूछ लेता है upsc, कई बार ऐसे पूछे, इंटरनेशनल ईयर ऑफ पल्स पूछा है, तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट कौन सा ईयर डिक्लेयर किया है? दो हज़ार तेईस। किसने किया है? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने। तो ये आपको याद रखना है।
इसकी देखो गवर्नमेंट ने इनिशियली इसका जो इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का, ये प्रोडक्शन ऑफ मिलेट का इंक्रीज हो गया है, 2015-16 में था 14.52 मिलियन टन। ये याद रखना आपको, एक मिलियन में 10 लाख होता है, तो 14.52 मिलियन टन 2015-16 में होता था इतना मिलेट हमारे इंडिया में, लेकिन 2020-21 में हो गया 17.96, यानी कि 18 मिलियन टन के अराउंड हो गया है। जो इसका प्रोडक्शन है बाजरा का, बाजरा हो गया है 8.07 मिलियन टन होता था 2015-16 में, अब 2020-21 में 10.86 मिलियन टन के लगभग हम बाजरा उगा रहे हैं हमारे देश में। ये इंडियन मिलेट हैं, कुछ मिलेट की वैरायटी हैं, जैसे ये पर्ल मिलेट, बाजरे को ही बोलते हैं पर्ल मिलेट, ये है थिनाई मिलेट, ये है वरागू मिलेट, ये है ज्वार, ये है सोरगम, और ये आपका फिंगर मिलेट या रागी या पेम्पर्ड कॉर्न। ये इतने सारे मिलेट हैं। और इसी के साथ हमारा लेक्चर समाप्त हुआ।